हमको भी दिखाओ।
दिखा दो जी, दिखा दो छोटी को।
हमको भी दिखा। दिखा रहे हैं छोटी।
मज़ा बन गया।
आ मुझको काटेगा।
मेरा सांप बन गया।
आ छोटी मेरी सांप लिए ना। हम्म। कितना जल्दी चाचू।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अभी बज रहे हैं शाम के साढ़े तीन और हाँ दोस्तों ठंडी बढ़ गई है, आप सभी लोग बच कर रहिए, स्वेटर पहन के रखिए क्योंकि दिन प्रतिदिन ठंडी बढ़ती ही जा रही है। थोड़ा सा भी लापरवाही करेंगे तो ठंडी लग भी सकती है, तो इसलिए पहले से ही ठंडी का बचाव करिए। और हाँ दोस्तों मैं भी देखिए जो है कि स्वेटर पहनी हूँ। और दोस्तों सुबह में मैं कुछ कपड़े साफ़ की थी जो कि मैं छत पे डाली हुई थी सूखने के लिए। तो अब जो है कि धूप बहुत ही कम करता है दोस्तों, तो नीचे कपड़े सूख नहीं पाते हैं, छत पे डालते हैं तो थोड़ा बहुत भी धूप करता है तो कपड़े बहुत ही आसानी से सूख जाते हैं। तो इधर देखिए आज मैंने बहुत ढेर सारा कपड़ा साफ़ किया हुआ था। ये देखिए मैंने बेडशीट भी आज साफ़ की थी। और कल दोस्तों मेरे बगल में पार्टी थी तो उधर भी गए थे हम लोग, तो कुछ साड़ियाँ भी हैं जो कि साफ़ करके मैं डाली हूँ, वो भी सूख गए हैं। और उधर देखिए साजन के कपड़े हैं और पापा के कपड़े हैं, जो कि ठंडी में कपड़े बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठंडी में सबके कपड़े बढ़ जाते हैं, स्वेटर से लेकर इनर वगैरह सब कुछ रहता है। तो चलिए दोस्तों कपड़े को उतार लेते हैं, इसके बाद चलते हैं नीचे क्योंकि आज बहुत ढेर सारा काम है। और हाँ दोस्तों अब तो काम का थोड़ा बहुत हल्का हो गया है बोझ, क्योंकि घर पे देवर और देवरानी जी आ गई हैं, तो जब तक रहेंगी थोड़ा बहुत तो हेल्प करती ही हैं। तो हम लोग आज जो है कि बनाने वाले हैं दोस्तों गो फारा यानी कि गोईठा। बहुत लोग उसे फारा कहते हैं और बहुत लोग गोईठा कहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इसे गोईठा ही कहते हैं। तो हमारे देवर को गोईठा बहुत ही ज़्यादा पसंद है, जब वो आते हैं तो गोईठा ज़रूर बनाया जाता है। तो चलिए फ़िलहाल फटाफट कपड़े उतार लेते हैं, इसके बाद चलते हैं नीचे, देखते हैं क्या हो रहा है, किस चीज़ की तैयारी चल रही है। दोस्तों यहाँ पे हमने बहुत सारे कपड़े आज साफ़ किए थे और धूप में डाले थे सूखने के लिए। यहाँ पे मम्मी का कपड़ा है और मेरा है, और ये जो साड़ी देख रहे हैं ये हमारे देवरानी जी का है। तो अभी ये सूखा नहीं है तो इसे हम नहीं उतारेंगे।
और बहुत सारे छोटे बड़े कपड़े हैं जो कि अभी सूख गए हैं और कुछ कपड़े हैं जो कि नहीं सूखे हुए हैं। और स्वेटर दोस्तों एक दिन में नहीं सूखता है, स्वेटर दो दिन में सूखता है क्योंकि वो मोटा होता है और ठंडी के मौसम में बहुत ही कम धूप करता है। तो हमने सारे कपड़े उतार लिए हैं, अब चलिए चलते हैं नीचे। दोस्तों आज रात का खाना हम और हमारी देवरानी दोनों लोग मिलकर बनाएंगे। यहाँ पर देवरानी जी अभी सब्जी लहा रही हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि आज हमारे यहाँ बनने वाला है गोईठा। गोईठा बनाने के लिए यहाँ पर उड़द की दाल और चना का दाल भिगोया गया है और ये अच्छे से फूल भी गए हैं। तो यहाँ पर हमारी देवरानी जी अभी चाय पी रही हैं और ये ऋषि बाबू खेल रहा है। और यहाँ पर देखिए मटर का छिलका उतार कर रख दी हैं, बाकी की सब्जी अभी लहा रही हैं। तो दोस्तों अब मैं आ गई हूँ किचन में और ये देखिए छोटी खड़ी है। अभी भाभी गई हैं, बगल में शादी है तो मौरी छुड़ाना है तो उधर गई हैं। छोटी मेरे पास ही खेल रही है। और ये देखिए दोस्तों ये गोईठा बनाने की तैयारी हो रही है। गोईठा बनाने के लिए यहाँ पे देखिए चना का दाल है और ये है उड़द का दाल जिसे मैं अच्छे से धोकर साफ कर ली हूँ। और ये रहा ये अदरक लहसुन और हरा मिर्च है और यहाँ पे रहा हरा लहसुन और हरा धनिया। तो चलिए इन सभी को हम जो है कि मिक्सर जार में पीस लेते हैं। इसके बाद जो है कि आप लोगों से मिलते हैं। गोईठा में स्टफिंग भरने के लिए हमने चना का दाल और उड़द का दाल पीस लिया है। बाकी का जो भी मटेरियल था अदरक लहसुन और हरा मिर्च, भुना हुआ जीरा, सभी को हम अच्छी तरह से पीस कर रख दिए हैं। अब चलिए यहाँ पर सब्जी भी कट गया है तो हम सब्जी छौंक देते हैं पकने के लिए। यहाँ पे हमने तड़का को लाल करके इसमें अदरक लहसुन और हरा मिर्च प्याज वगैरह डाल दिया है जो कि अभी यहाँ पर पक रहा है। और यहाँ पे सारी सब्जियाँ भी लह गई हैं। और आज मैं बनाने वाली हूँ आलू गोभी टमाटर की सूखी सब्ज़ी जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो यहाँ पे तड़का हमारा लाल हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं आलू और गोभी, दोनों एक ही साथ डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से भूनते हैं। ठंडी के मौसम में आलू गोभी की सब्ज़ी खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। अगर इसमें थोड़ा सा हरा मटर मिल जाए तो वाकई में पूछिए मत, इसका स्वाद कितना बढ़िया आता है। इसीलिए आज मैं गोईठा के साथ खाने के लिए आलू गोभी और मटर टमाटर की सब्ज़ी बना रही हूँ। और ये देखिए छोटी अभी मेरे पास ही खेल रही है क्योंकि इनकी मम्मी गई हैं बगल वाले दादी के घर, उनके घर थोड़ा काम है, अभी प्रोग्राम चल रहा है। तो यहाँ पे हमने मटर डाल दिया है। अब चलिए इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। यहाँ पर गोईठा में स्टफिंग भरने के लिए मटेरियल सभी तैयार है। हरा धनिया भी पीस ली हूँ इसमें, अदरक लहसुन हरा मिर्च सभी को पीस कर तैयार कर ली हूँ। और इधर मम्मी सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर रही हैं। पहले तो इसमें जो उड़द का दाल और चना का दाल है और बाकी जो हरा मटेरियल पीसी हूँ सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर रही हैं। और इसमें कुछ खड़ा दाल भी रह गया है तो मम्मी बोल रही हैं कि आज बहुत ज़्यादा इसमें खड़ा दाल है। लेकिन दोस्तों इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि ये पक जाएगा तो सब खाने में अच्छा लगेगा।
तो यहाँ पे सभी मटेरियल को अच्छी तरह से मम्मी मिक्स कर रही हैं। दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि देवरानी कहाँ गई, दिखाई नहीं दे रही हैं, इधर मम्मी बनाने लगी, तो ऐसी कोई बात नहीं है, अभी वो गई हैं बाबू को सुलाने। और मम्मी जो गोईठा का स्टफिंग बनाती हैं काफ़ी टेस्टी बनाती हैं, इसलिए हम लोग जब गोईठा बनाते हैं तो मम्मी से ही मसाला मिक्स करवाते हैं। तो इसमें मम्मी डाल दी हैं जीरा पाउडर और इसमें डाल दी हैं हल्दी पाउडर और इसमें हरा मटर भी डाली हैं और स्वाद के अनुसार नमक डाल दी हैं। अब सभी को अच्छी तरह से मिक्स करती हैं और ये जो स्टफिंग बनाती हैं काफ़ी टेस्टी बनाती हैं। तो इसमें दोस्तों हरा मटर डाले हैं क्योंकि ठंडी का सीज़न है और ठंडी में ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो दोस्तों गोईठा बनाने के लिए सभी तैयारी हम कर लिए हैं। इधर हमारा स्टफिंग भी तैयार हो गया है और आटा भी गूँथ कर तैयार कर लिए हैं। मम्मी इधर गोईठा को भर रही हैं।
तकरिया कम कर दे खूब चूजा पर के नरम हो जाए लगते।
छोटी क्या बन रहा है?
अरे।
खाएगी गोईठा? कैसे खाओगी? गप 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 गप।
नहीं।
गप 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 नहीं खाएगी?
नहीं।
यम्मी।
और इधर हमारी सब्जी भी लगभग पकने ही वाली है। और गोईठा को पकाने के लिए यहाँ पर हम पानी गर्म कर रहे हैं। गोईठा को हम कुकर में पकाएंगे।
पानी में ऊपर साथ तेल है ना?
हाँ, तो पहले इस बर्तन में हम तेल लगाए थे ताकि गोईठा ये तली में चिपके नहीं। यहाँ पर 10 से 15 गोईठा बनकर तैयार हो गया है और इधर पानी में उबाल भी आ गया है। तो चलिए इन सभी गोईठा को एक एक करके पानी में डाल देते हैं। और हाँ दोस्तों ध्यान रखिए, अगर पानी में उबाल आए तभी इसमें गोईठा डालना है, वरना ये गोईठा तली में चिपक जाएगा। तो इसमें सभी गोईठा को डाल देते हैं। और इधर हमारी सब्जी भी लगभग पकने वाली है, तो इसे थोड़ा देर और पकाएंगे। और यहाँ पर हमने सभी गोईठा को डाल दिया है। अब इसे ढक देते हैं पकने के लिए।
हाँ गोईठा पगली।
हमको दिखाओ तो।
हमको दिखा दो।
बहुत तेज है छोटी।
कह रही कि हमको मेरा भी फोटो खींचो।
क्या बना रही हूँ? क्या बना रही हूँ जी?
यहाँ पर हम लोग एक बार गोईठा बनाकर पानी में डाल दिए हैं पकने के लिए और बाकी का जो बचा हुआ गोईठा है इसे बनाकर तैयार करते हैं। यहाँ पर हम और हमारी मम्मी और हमारी देवरानी जी तीनों लोग मिलकर गोईठा बनाते हैं। और हाँ दोस्तों, गोईठा बनाने में काफ़ी समय लगता है, तो इसलिए हम लोग दो से तीन लोग मिलकर बनाते हैं ताकि जल्दी से ये गोईठा बनकर तैयार हो जाए। और हाँ दोस्तों, गोईठा पकाने के लिए लोग अलग-अलग तरीका अपनाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पानी में ही गोईठा पकाया जाता है। अगर इस तरह से गोईठा पकाएंगे तो ये जल्दी पक भी जाता है और अच्छे से पकता है, खाने में भी अच्छा लगता है। और कुछ लोग पकाते हैं जो कि पानी के भाप से पकाते हैं, वो भी खाने में अच्छा लगता है और ये भी अच्छा लगता है।
हमको भी दिखाओ।
हमको भी दिखा।
दिखा दो जी, दिखा दो छोटी को।
दिखा रहे हैं छोटी।
मजा बन गया।
ओ मुझको काटेगा।
मेरा सांप बन गया।
आ, छोटी मेरी सांप लिए ना। हम्म।
यहाँ पे हम लोगों ने सभी गोईठा बनाकर तैयार कर लिया है और जो पहले गोईठा डाले थे वो पक गए हैं और इसमें हम ये भी गोईठा डाल देते हैं और इसके बाद इसे ढक देते हैं पकने के लिए। दोस्तों हमारे यहाँ इसी तरह से गोईठा बनाया जाता है। आप लोगों के यहाँ किस तरीके से बनाया जाता है आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इधर हमारी सब्ज़ी भी बनकर तैयार हो गई है, मम्मी उधर चला रही हैं और इस गोईठा को ढक देते हैं पकने के लिए। एक घंटे में ये गोईठा अच्छे से पक जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों हमारा गोईठा बनकर तैयार हो गया है। काफ़ी टेस्टी बना है। इसमें देखिए पानी बिल्कुल नहीं है, पानी एकदम सूख गया है और ये गोईठा बहुत ही अच्छा बना हुआ है। इसमें से सुगंध काफ़ी अच्छा आ रहा है और ये हमारा सब्जी भी बनकर तैयार हो गया है। तो आज का हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.